नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं NDC News मैं हूँ आपके साथ अरचना कौशल जो आपके लिए लेकर आती है हर बार कुछ चटपड़ी और Special Stories तो दोस्तों आज आपके लिए क्या है Special आईए देखते हैं अगर आपको कुछ भी जानकारी चाहिए तो आप सबसे पहले क्या करते हैं किसी ऐसे व्यक्ति को तलाश करते हैं जो आपकी सहयता कर सकता है लेकिन जब से Google ने हमारी जिंदगी में एंट्रे की है तब से जमाना बदल गया है किसी भी चीज की जानकारी और ग्यान चाहिए तो Google कर लीजिए गूगल पर आपको तमाम तरह से मदद मिल जाएगी और भी सूपर फास तरीके से जरा सोशिये अगर गूगल ना होता तो कितनी मुश्किल खड़ी हो जाती आसे करीब 20 साल पहले जब गूगल बनाया गया था और इसके जनम के पीछे भी यही सवाल थे कि जानकारी हासिल करने का बहतर तरीका क्या होना चाहिए इस आइडिय की उपज अमेरिका के दो कॉलेज छात्रों की थी अमेरिका के स्टैन्फोर्ड युनिवरस्टी में पढ़ रहे इन दो स्टूडेंस के नाम लैरी पेस और संगेई ब्रेन थे ये कम्प्योटर इंजिनिरिंग की पढ़ाई कर रहे थे और इन्हें पीएस्टी के लिए प्रोजेक्ट तयार करना था इन्होंने अपने प्रोजेक्ट में इंटरनेट से जुड़ा ऐसा सवाल चुना जो आज हम सब की जिन्दगी का हिस्सा बन गया है करीब चार साल की रिसर्च के बाद इन्होंने बैकरब के नाम से ऐसा सर्च इंजन बनाया जो एक बहतर प्लैटफॉर्म था बाद में उन्होंने अपने सर्च इंजन का नाम गूगल रखा और 1998 में इसे लॉंच किया आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि गूगल पर आपको हर जानकारी फ्री में मिलती है पर फिर भी वो कमाई के मामले में शिर्ष कंपनियों में से एक है आज गूगल दुनिया का सबसे लोग प्रिय सर्च इंजन बनाया गया है और 2017 में गूगल पर हर रोज औस तन साड़े तीन अरब सर्च की गई गूगल पर हर सेकिन में 40 हजार और हर मिनट में 24 लाख सर्च की गई गूगल की इससे हर मिनट में एक करोड की कमाई होती है गूगल का ओफिस कैलोफोर्निया की सिलिकॉन वैली में है इस कंपनी में 70,000 से ज़ादा लोग काम कर रहे हैं और इसकी CEO सुन्दर पिचाई है इसके फाउंडर लेरी पेज को फोब्स की ओर जारी होने वाली दुनिया की टॉप 20 बिलनेयर्स की लिस्ट में शामिल किया गया है उनकी नेटवर्थ 2589 अरब रूपए है दोस्तों अगर आपको हमारी स्टोरी पसंद आई तो हमारी स्टोरी को लाइक, शेर, कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को करिए सब्सक्राइब